Hello students, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्लास ट्वेल्थ की जो केमिस्ट्री है उसका सिलेबस क्या हो सकता है, क्योंकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो cbse का पैटर्न है उसी बेस पे जो हरियाणा बोर्ड है अपना सिलेबस बनाएगा, जो कम करके वो लाने वाला है सिलेबस को उसको। तो उसके बेस पर जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ कौन से जो टॉपिक्स हैं वो डिलीट हुए हैं, कौन से नहीं डिलीट हुए हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। जो आपका फर्स्ट चैप्टर है सॉलिड स्टेट, उससे क्या कटा है। तो आपका टॉपिक जो ये है 1.10 इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़, जिसमें कंडक्टर्स, सेमीकंडक्टर, इंसुलेटर ये हैं, ये सारा जो है कट कर दिया गया है, इसके अंडर कुछ भी नहीं बचेगा। ये topic conduction of electricity in metals ये भी कट कर दिया है, conduction of electricity in semiconductor ये भी कट कर दिया है, यानी बैंड एनर्जी जो है वो भी कट कर दी गई है। फिर उसके बाद आपका जो है मैग्नेटिक जो प्रॉपर्टीज़ हैं उन्हें भी कट कर दिया गया है, बिल्कुल इनसे भी कुछ नहीं आएगा, बिल्कुल कट कर दिया गया है। जिसके अंडर आती है फेरोमैग्नेटिज्म, डायमैग्नेटिज्म, एंटी फेरोमैग्नेटिज्म। फिर उसके बाद जो है हमारे पास ये आपके जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है 1.23, 1.24, इनको भी कट कर दिया गया है। और जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन हैं उनमें से जो है क्वेश्चन नंबर 1.17, क्वेश्चन नंबर 1.18 और क्वेश्चन 1.20 जो है कट कर दिया गया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 1.22 और 1.26 जो है वो भी कट कर दिए गए हैं। तो ये जो है आपका सिलेबस है चैप्टर नंबर फर्स्ट से। अगर चैप्टर नंबर टू की बात करें सॉल्यूशन की, तो चैप्टर नंबर टू से जो आपका टॉपिक है 2.7 एबनॉर्मल मोलर मासेस, इसको जो है डिलीट कर दिया गया है। इसके अंदर जितने भी टॉपिक्स हैं वो नहीं आने वाले हैं। जिस और इसमें एक टॉपिक है वोंट हॉफ फैक्टर, उसको भी डिलीट कर दिया है, वो भी नहीं आएगा। उसके जो न्यूमेरिकल हैं वो भी नहीं आएंगे। जैसे कि एग्जांपल 2.12 जो है सेकंड चैप्टर सोल्यूशन से, ये भी डिलीट कर दिया गया है। ये जो मैं आपको एनसीईआरटी की बुक से बता रहा हूँ उसमें मार्क कर लें अपने सिलेबस को। अगर चैप्टर नंबर थ्री की बात करें तो चैप्टर नंबर थ्री है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, उससे जो है टॉपिक नंबर 3.6 जो बैटरीज़ हैं इसको डिलीट कर दिया है। प्राइमरी बैटरीज, सेकेंडरी बैटरीज़, इन सभी को डिलीट कर दिया गया है, इससे कुछ नहीं आएगा। उसके बाद जो है फ्यूल सेल टॉपिक है आपका 3.7, इसको भी डिलीट कर दिया है, ये भी नहीं आएगा। उसके बाद जो 3.8 टॉपिक है कोरोजन, ये भी नहीं आने वाला है, ये सारी थ्योरी जो है कट कर दी गई है।
तो ये आपका जो है चैप्टर नंबर थ्री की बात थी। इसके बाद जितने भी टॉपिक हैं वो सारे आएंगे। ये मैं जो हूँ आपको एनसीईआरटी की बुक में मार्क करवा रहा हूँ, आप मार्क कर लीजिए एनसीईआरटी की बुक में, अगर नहीं है तो आप किसी पेज पर लिख लीजिए। उसके बाद अगर chapter number four chemical kinetics की बात करें तो फोर केमिकल काइनेटिक्स से जो है हमारा जो टॉपिक है four point four temperature dependence of the rate of a reaction, इस टॉपिक को डिलीट कर दिया गया है। इसी के अंडर जो है हमारी एरेनियस इक्वेशन आती है, इसको भी डिलीट कर दिया गया है एरेनियस इक्वेशन को, इससे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद जो हमारा टॉपिक कट हुआ है वो है क्लोजन थ्योरी। ये जो आपका टॉपिक है इफेक्ट ऑफ कैटलिस्ट, ये आएगा, ये कट नहीं हुआ है। Collision theory of chemical reactions, इसको जो है डिलीट कर दिया गया है, ये अब नहीं पूछा जाएगा। इसके अंदर जितना भी कुछ आता है सारा ही डिलीट कर दिया गया है। तो चैप्टर नंबर फोर से ये डिलीट हुआ है। उसके बाद बात करते हैं chapter number five surface chemistry की। जो है आपका कैटालिसिस के नाम से जो टॉपिक है फाइव पॉइंट टू, ये डिलीट कर दिया है। इसके अंडर जितने भी टॉपिक आएंगे होमोजीनियस, हेट्रोजीनियस कैटालिसिस, इसको भी डिलीट कर दिया है। उसके बाद adsorption theory of heterogeneous catalysis catalysis, इसको भी डिलीट कर दिया है। उसके बाद shape selective catalysis by zeolites, इसको भी डिलीट कर दिया गया है। एंजाइम्स कैटालिसिस, इसको भी डिलीट कर दिया गया है, ये भी नहीं पूछा जाएगा। इसके अंदर जितना कुछ ये दिया हुआ है ये सारा डिलीट है। उसके बाद कैटलिस्ट्स इन इंडस्ट्री, इस टॉपिक को भी डिलीट कर दिया है, ये भी नहीं आएगा। तो सरफेस केमिस्ट्री से जो है ये टॉपिक आपके डिलीट कर दिए गए हैं, इनसे कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। अगर चैप्टर नंबर सिक्स की बात करें तो चैप्टर नंबर जो सिक्स है वो आपका बिल्कुल ही डिलीट कर दिया गया है, उससे कुछ भी नहीं आएगा, जिसमें आपकी प्रोसेसेस होती हैं सारी की सारी एक्सट्रैक्शन के लिए, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग वगैरह, ये सारा जो चैप्टर है सिक्स वो बिल्कुल ही डिलीट कर दिया है, उससे कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। अगर चैप्टर नंबर सात की बात करें तो number seven P block elements की बात करें तो इससे जो टॉपिक है ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ये बिल्कुल डिलीट कर दिया है। टॉपिक नंबर सेवन पॉइंट फोर इसको बिल्कुल डिलीट कर दिया है। उसका ये जो टेबल है table seven point three oxides of nitrogen, ये डिलीट कर दिया गया है, बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद structures of oxides of nitrogen, ये डिलीट कर दिया है, ये भी नहीं आएगा। उसके बाद जो हमारा अगला टॉपिक है वो है फास्फोरस एलोट्रोप्स फॉर्म्स, इसको भी डिलीट कर दिया गया है। जो फास्फोरस के एलोट्रोप्स थे उन्हें भी डिलीट कर दिया गया है। White phosphorus, red phosphorus, black phosphorus. फिर उसके बाद जो फॉस्फाइन है, इसकी जो प्रेपरेशन है इसको भी डिलीट कर दिया गया है। उसके बाद हमारा अगला टॉपिक है फॉस्फोरस ट्राइक्लोराइड, फॉस्फोरस पेंटाक्लोराइड, ये सब डिलीट कर दिए गए हैं, ये भी नहीं पूछे जाएंगे। उसके बाद हमारे पास है ऑक्सो एसिड्स ऑफ फॉस्फोरस, ये टॉपिक भी डिलीट कर दिया गया है, इसका जो टेबल है ये भी डिलीट कर दिया गया है। जो ग्रुप 16 एलिमेंट है ये हमारा लगभग पूछा जाएगा सारा। इसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो है जो सल्फ्यूरिक एसिड है उसकी प्रिपरेशन प्रोसेस होती है हमारे पास कॉन्टैक्ट प्रोसेस, उसको भी जो है डिलीट कर दिया गया है। अगला हमारा वो टॉपिक है जो डिलीट हुआ है, topic number 7.17 sulphuric acid manufacture, इसकी जो प्रोसेस होती है कॉन्टैक्ट प्रोसेस मैन्युफैक्चरिंग की, इसे डिलीट कर दिया गया है। ये आपका जो है सिर्फ इस डायग्राम के नीचे तक ही डिलीट हुआ है, बाकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो पूछी जा सकती हैं और वो सिलेबस में हैं, वो डिलीट नहीं हुई हैं। तो पी ब्लॉक चैप्टर से जो है आपका यही डिलीट हुआ है, बाकी जो सारा ग्रुप 17 है ये सारा कुछ आएगा और जितने भी टॉपिक बच गए हैं वो सब कुछ आने वाले हैं। अगर चैप्टर नंबर 8 की बात करें तो एफ ब्लॉक है हमारा चैप्टर नंबर 8, इससे जो टॉपिक है 8.4 some important compounds of transition elements, जिसमें आता है oxides and oxyanions of metals, इस टॉपिक को जो है डिलीट कर दिया है, ये बिल्कुल भी नहीं पूछा जाएगा, सारा का सारा डिलीट कर दिया है इसको। जिसमें potassium permanganate, K M N O four ये का टॉपिक जो हमारा आता है ये भी डिलीट कर दिया गया है। उसके बाद हमारे पास जो डिलीट हुआ है इसमें से वो हुआ है जनरल करैक्टरिस्टिक्स 8.5.4, जो ये टॉपिक है ये भी हमारा डिलीट कर दिया गया है। जो किसकी प्रॉपर्टीज़ है, लैंथेनॉइड्स की, इसको पूरे के पूरे को डिलीट कर दिया गया है। ये जो द एक्टिनॉइड्स है ये आएगा, ये कट नहीं हुआ है। उसके बाद हमारा जो टॉपिक है वो डिलीट हुआ है general characteristics and comparison with lanthanoids, ये टॉपिक भी जो है कंप्लीट कट कर दिया गया है। बाकी जो भी है इस चैप्टर से सब कुछ आने वाला है और कुछ भी डिलीट नहीं हुआ। नंबर 9 कोऑर्डिनेशन कंपाउंड की बात करें तो इससे जो है आपका टॉपिक 9.4 आइसोमरिज्म इन कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स, इसको जो है डिलीट कर दिया गया है, जिसमें जियोमेट्रिक आइसोमरिज्म ये भी कट है, ऑप्टिकल आइसोमरिज्म ये भी कट कर दिया गया है, लिंकेज आइसोमरिज्म, जितने भी आइसोमरिज्म हैं ये सबको जो कम्प्लीटली है डिलीट कर दिया गया है, इनसे कुछ भी पूछा नहीं जाएगा अब।
तो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड से जो है हमारा ये आइसोमरिज्म नाम का जो टॉपिक है वो बिल्कुल ही डिलीट कर दिया गया है। बाकी जो है इससे हमारा कुछ भी जो है डिलीट नहीं किया गया है, बाकी सब कुछ जो है पूछा जाएगा, सिर्फ एक टॉपिक को छोड़कर 9.7 importance and applications of coordination compound, ये टॉपिक भी जो है डिलीट कर दिया गया है, इससे भी कुछ नहीं पूछा जाएगा। बाकी जो चैप्टर है वो सारा आएगा। चैप्टर नंबर टेन की बात करें हेलो अरेन्स और हेलो एल्केन्स की, तो इससे जो हमारा topic number ten ten point seven है पॉली हेलोजन कंपाउंड्स, इसको डिलीट कर दिया गया है, जिसका topic ten point seven point one dichloro methane, methylene chloride, trichloromethane जो है ये भी डिलीट कर दिया गया है। यानी कि इसके अंडर जितने भी टॉपिक हैं ten point seven four, ten point seven three, ten point seven two, ten point seven five, ten point seven six, ये सारे जो टॉपिक हैं डिलीट कर दिए गए हैं। बाकी इस चैप्टर से कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है। अगर चैप्टर नंबर इलेवन की बात करें तो अल्कोहल्स, फिनोल्स एंड ईथर्स, इससे जो है topic number eleven point five some commercially important alcohols, जिसमें मेथनॉल और एथेनॉल है, ये टॉपिक जो है बिल्कुल कंप्लीट कर डिलीट कर दिया गया है, इससे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। उसके बाद हमारा जो ये चैप्टर नंबर इलेवन है इससे कुछ भी डिलीट नहीं किया गया है। अगर हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व की बात करें तो वो बिल्कुल भी डिलीट नहीं किया गया है, वो सारा का सारा चैप्टर आपसे पूछा जाएगा। फिर चैप्टर नंबर थर्टीन की बात करें तो इससे आपका टॉपिक जो है डाइजोनियम सॉल्ट्स, ये जो है कम्प्लीटली डिलीट कर दिया गया है, इस टॉपिक से कुछ भी पूछे जाने वाला नहीं है। फिर आपका जो टॉपिक है important importance of diazonium salts in synthesis of aromatic compounds, यानी कि जो डाइजोनियम सॉल्ट के अंडर जितने भी टॉपिक आते हैं सारे डिलीट कर दिए गए हैं चैप्टर नंबर थर्टीन से। बाकी जो है सारा कुछ आने वाला है। और जो चैप्टर नंबर ट्वेल्व है वो कम्प्लीटली आएगा, वो डिलीट नहीं हुआ है बिल्कुल भी। और फिर उसके बाद अगर हम बात करें चैप्टर नंबर फोर्टीन की, तो नंबर फोर्टीन की बात करें बायोमूल बायोमोलिक्यूल्स की, तो इससे जो टॉपिक है 14.1.3 डाइसेकेराइड, इसके अंदर जितना भी टॉपिक आते हैं हमारे पास माल्टोज और ये सब जो है डिलीट कर दिए गए हैं। माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज, ये जो है डिलीट कर दिए गए हैं टॉपिक्स। उसके बाद जो हमारे पास पॉलीसेकेराइड्स हैं इन्हें भी डिलीट कर दिया गया है। इम्पोर्टेंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स, इनको भी डिलीट कर दिया गया है। उसके बाद हमारे पास जो टॉपिक है विटामिन्स, इस टॉपिक को भी डिलीट कर दिया गया है। और एंजाइम्स, इस टॉपिक को भी डिलीट कर दिया गया है। जो एंजाइम्स टॉपिक है ये हमारा डिलीट कर दिया गया है टॉपिक नंबर 14.3 और 14.4 विटामिन्स, इनको भी जो है कम डिलीट कर दिया गया है। बाकी जो इस चैप्टर से है वो सारा कुछ आएगा। और इसके बाद जो बचे नंबर चैप्टर नंबर 15 और 16 है, चैप्टर नंबर 15 पॉलीमर्स, ये बिल्कुल ही डिलीट कर दिया गया है। और chapter number 16 chemistry in everyday life, उसको भी बिल्कुल डिलीट कर दिया गया है। तो ये आपका जो है केमिस्ट्री का सिलेबस है। तो अगर आप तैयारी करते हैं केमिस्ट्री के तो आपको इनके अकॉर्डिंग तैयारी कर लेनी चाहिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को ज़रूर। Thanks for watching this video.